हम आदी सकती मावैशनों की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं मावैशनों रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं हम आदी सकती मावैशनों की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं मा वैशनो रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का तेता युग में बढ़े गया दैत्यों का आत्या चार होने लगी थी विजय धर्म की धर्म रहा था सभी देवताओं को थी फिर मा की यादाई सरस्वती लच्मी और काली मा तीनों आई तीन देवियों ने मिलके कन्या का बनाया रूप ना देखा और नहीं सुना कभी ऐसा था स्वैरू हात जोड बोली कन्या है माता बतलाओं मुझे बनाने का परियोजन क्या है जदा समझाओं सभी देवता जैका रामाता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विगड़े का है पावन मा का धां यह बनते विगड़े का टीनों माता बोली इक राजा रत ना सागर कन्या रूप में ले लो जनम तुम जाके उनके घर फिर कन्या ने तीनों के आदेश कमान किया राजा रत ना सागर के घर जाके जन्म लिया त्रिकुटा और वैश्न भी उस कन्या का नाम पड़ा अदपुत कन्या जन्मी राजा प्रसन हुआ है बड़ा यग्य हवन भी करता राजा और कभी करे सिकात खेल खेल में राजा ने कई पस पच्छी दिये मार सौक में कई निर्दूस प्राणी मारे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवे शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे कहां सौक पिता का वैशन भी को तो रास नहीं आया क्यों करते वद निर्दूसों का पिता को समझाया अगर आप ना दे सकते हो निर्जीवों को प्राण किस हक से फिर आप हो लेते इन जीवों की जान बेटी के जो सुने विचार वो हर सित बड़ा हुआ वैशन धर्म का उस दिन से धर्ती पे जन्म हुआ किसी कवधना करना राजा हुक्म सुनाते है पावन कथा सुनाते है मा वैशन रूप में क्यों आई ये हम मतलाते है है पावन मा का घां यहां बनते विगड़े का फिर भगती के मार्ग पे कन्या का मन आया करना है मुझको तप माता पिता को समझाया सुनकर वेटी के मचनों को माता हुई बेचै बिना तुम्हारे बेटी हमारे कटे नहीं दिन रै घोर तपस्या जंगल में तुम कैसे कर पाओगी देख के नर्भक्षी पसों को बेटी डर जाओगी घबराओ ना माता मुझको देतो आशिरवार परियोजन इस धर्ती पर आने का मुझे है यार ना चाहते हुए मात पिता अग्या दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बत लाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विगडे का मात पिता की आग्या लेकर वन को किया प्रस्थान सागर तट पर जाकर करने लगी प्रभू का ध्यान अनजल उसने त्याग दिया छोड़े संसार के कान घोर तपस्या करने लगी वो रटे राम ही रा राम लखन सीता के खोज में सागर तट आए देख के कन्या की भगती को मन में हरसाए क्या चाहती हो है कन्या तुम मुझे को बत लाओ बोली अरधा गिनी रूप में मुझे को अपनाओ इस युग में पतनी मेरे सीता राम बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों माई ये हम बत लाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का बोले राम हे कन्या तुम्हारा तपना हो बेकार कल युग में जब कल की रूप कलेंगे हम मोता फिर तुमको अरधांगी निरूप में हम तो अपनाएंगे इच्छा पूरण होंगी कल की रूप में जब आएंगे त्रिकूट परबत पर जाकर तब तक तुम वास करो भगतों का उद्धार करो दुष्टों का नास करो वहां वैश्णो देवी नाम से तुम जानी जाओगी सकल स्रिष्ट में हे गन्या तुम ख्याती पाओगी राम प्रभू फिर त्रिकूटा को ये वर दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवेश्णो रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मां का धां यहां बनते बिगडे का सिरी राम के आँग्यां का मां पालन है गरती वैश्णो देवी रूप में माता सब के दुख हरती स्रंता भावस जो भी आता है इनके दर्बाद सारे कष्ट हरे माता और खुसियां मिले अपार तीनो रूप में यहां बिराजे जग की रखवाली मात सारदा महालक्ष्मी और महाकाली जिन भगतों को होता वैश्णो माता पे विस्वार नहीं तूटने दे दी माता बेटों की कुई आज तभी तुदर सन करने भत लाखो आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बत लाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का कटरा से कुछ ही दूरी पर हनसा लीक गां माता का एक भक्त हुआ था जिसका स्री धरना माता के चर्णों में उसकी ऐसी लगी लगन छोटी छोटी कन्याओं का करता था पूजन गंगा जल से कन्याओं के पैरों को धोता करवाता भोजन उनको चाहे खुद भूखा सोता अतिनिर धन हो कर भी सबका करता था सम्मा एक ही चिंता थी उसको ना थी कोई संता माता के चर्णों में नित अर्दास लगाते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विग्डे का है पावन मा का धां यहां बनते विग्डे का भक्त सिरी धर के मन में फिर एक दिन उठा सवा भक्ती में क्या दोस है मेरी करती नहीं खया क्यों नहीं देती दर्सन मुझे को ये तो बत लाओ सच्चा दास तुम्हारा हूं मा मुझे को अपनाओ बोला सीस जुका कर मैंने अब मन में ठानी जब तक दर्सन ना दोगी ना खाऊं अनपानी रोज की तरहा किया उन्होंने फिर कन्या पूजन कन्या रूप में माता के उनको हो गए दर्सन हाथ जोड कर कन्या से कुछ पूछन चाहत है पावन कथा सुनाते हैं मावे शोरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते विगड़े का कौन अलो किक सकती है ये ना वो पहचाने करते प्रस्न इससे पहले खुद ही लगी बतलाने है मेरा आदेश की सारा गाओं को बुलवाओ मेरे नाम से कुटिया में भंडारा लगवाओ जो भी मिलता जाए उसको दे दे ना न्योता भोजन करवाने से बड़ा कोई पुन्य नहीं होता मन ही मन सोचे स्रीधर ये कैसे हो पाएगा छोटी सी कुटिया में कैसे सारा गाओं आएगा अति निर्धन थे स्रीधर जिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का है पावन मा का धां यह बनते बिगडे का हे जग जननी माता तुम ही रखना मेरी लाज कठिन पर इच्छा है मेरी मुझको लगता है याज घर घर जाकर नी मंत्रड वो सबको दे आया भैरोनात का डेरा भी था रस्ते में पाया हाथ जोड कर बोला कल भंडारा लगवाऊंगा सारे गाओं के संग आपको भोजन करवाऊंगा बोले भैरोनात है स्रीधर क्या तुमने पाया फूटी कोडी नहीं है करसे बंडारा लाया उस कन्या के बारे में स्रीधर बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यूं आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का सुन स्रीधर की बात अचंभित भैरों बड़ा हुआ गोरकनाथ गुरू को सारी बात बताने लगा बोले गोरकनाथ की देखे कौन है वो कन्या करते हमको त्रिप्त अभी तक कोई नहीं जन्मा अपने सिस्यों संग हम स्रीधर के घर में जाएंगे देखते हैं वो कैसे हमको भोजन करवाएंगे भैरों और गोरक अपने सब छेलों संग आएंगे बने हैं छपन भोग देखके वो तो चक्राएंगे कुटिया उतनी बढ़ जाती जितने जन आते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यूं आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का देखा के एक कन्या सबको भोजन रही खिला ना साथारन कन्या ये मन में संदेह हुआ बोले गुरु से भैरो इसका लेना पड़े इंतहान हैसा धारन कन्या कोई मैं नहीं सकता मान बोले भैरो कन्या से ये भोजन नहीं है खास पीने को हम चाहिए मदिरा और खाने को मास कन्या बोली है भैरो क्या तुमको नहीं विवेक ये है वैश्णो भंडारा क्या नहीं रहे तुम देख फिर भैरो कन्या का हाथ पकड़ना चाहते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बतिलाते हैं है पावन माता धां यहां बनते विगड़े कां हाथ पकड़ना चाहां कन्या हो गई अंतर ध्यां पर अपने तप पे भी था भैरों को बड़ा अभिमान गर्ब जून की गुफा में माता फिर जा कर गई पैर खोज निकालूंगा मैं तुमको भैरों रहा था है गुफा के द्वार पे एक साधू ने भैरों को समझाया लोट जवाप इस भैरों वरना काल तेरा है आया क्रोध में भरके भैरों ने उस साथू को दुदकारा क्या मुझे को तुम नहीं जानते भैरों नाम हमारा करते काम है पूरा जो जिद पे अड़ जाते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावै शुरूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विग्डे का है पावन मा का धां यह बनते विग्डे का भैरों नात ने उस साधू की बात नहीं मानी हट करके घुस गया गुफा में वो भैरों अभिमानी माता को आभास हुआ अपना तिर सूल उठाया गुफा के पिछले भाग में जाकर रस्ता एक बनाया कहां गई वो कन्या भैरों होने लगा बेचै जब तक भेद नहीं जानूंगा आयन मुझ को चै त्रिकूट परवत की गुफा में वित्त मान थी मा कहां छुपेगी कन्या तेरा पीछा चोडू ना लांगुर वीर को पहरे पे फिर भैरों पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवे शरूप में क्यूं माई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे कां लांगुर वीर को फिर भैरों ने युद्ध के लिए लल कारा काहा थी पीछे हटने वाले दिया चवाब करारा लेकिन लांगुर वीर में भैरों पढ़ने लगे भारी क्रोध में भरके आ गई माता अश्ट भुजा धारी वद करने को भैरों का माता हो गई मजबूर काट दिया सर भैरों नात का गिरा वो जाके दूर भैरों को अपनी गलती का फिर आभास हुआ किये कराए तपका मेरे माता नास हुआ माता से पिंती करके वो माफी चाहते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये हम बत लाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का करुडा मैं मात ने फिर भैरों को माफ किया घूल को कर दिया माफ तेरी मैंने इंसाफ किया है भैरों ये तब तेरा यू व्यर्थ न जाएगा जो मेरे दर्सन करेगा वो तेरे दर भी आएगा माने जाए मेरे दर्सन तेरे बिना धूरे मेरे बाद तेरे दर पे आए तभी वो होंगे पूरे इसलिए जो भत बैशनों द्वार पे आते हैं माता के दर्सन कर भैरों मंदिर जाते हैं जोर जोर से जैकारा माता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का सपने में आकर मौने स्रीधर को दिया वर्दा चार पुत्रों की घर में तेरे हो जाए संता युगों युगों तक पूजा मेरी तेरा वंस करेगा ना ही रहोगे निर्धन तुम ऐसा भंडार भरेगा माता के वचनों को सुनकर स्रीधर धन्य हुए सब इच्छाएं हो गई पूरी अतिप्रैसन हुए सबसे अब तक स्रीधर वन सही करता मा की पूजा वैश्नों धाम सा इस दुनिया में धाम नहीं है दूजा होजी सुरेस और टीयस पाल तुसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्नों रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धाम यहां बनते विगडे का